नमस्कार दोस्तों, मैं रिंकू सिंह एक और वीडियो लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए नींबू की खेती। तो पहली वीडियो में मैंने अपनी अनार की खेती के बारे में आप लोगों को बताया था। जिन लोगों ने मेरी पहली वीडियो अनार की खेती की नहीं देखी है, मैं इस वाली वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना अनार की खेती से संबंधित जो बताया था मैंने वीडियो के माध्यम से, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। और अब आए हैं हम दूसरी खेती में, जो नींबू की खेती है। ये वही भैया हैं जिन्होंने अनार की खेती कर रखी है अपने खेत में। और अब हम इनसे बातचीत करेंगे कि इनके मन में नींबू नींबू की खेती के बारे में कैसे आया। और यहाँ ये मैं दिखा देता हूँ, ये पूरा खेत जो है नींबू की खेती का है और बहुत ही सुंदर ये लग रहा है। आप देख रहे हैं बीच बीच में भैया ने इन्होंने मक्का बो रखी है इसमें और साइडों में ये अनार साइडों में नींबू के पेड़ लगे हुए हैं। ये पूरा खेत जो है नींबू की खेती का है। और चलिए चलते हैं हम अपने भैया के पास जिन्होंने पहले अब अपने दूसरे खेत में अनार की खेती कर रखी है और अब दूसरे में नींबू की खेती कर रखी है। उनसे जानेंगे कि पहले अनार की खेती और अब दूसरे खेत में उन्होंने नींबू की खेती कर रखी है। तो चलते हैं भैया के पास। नमस्कार भैया।
नमस्कार जी।
नमस्कार नमस्कार। आप तो भैया बहुत ही मेहनती हो रहे हैं। पहले आपने दूसरे खेत में अनार की खेती कर रखी है और अब इसमें नींबू की खेती और नींबू भी आ रहे हैं।
हाँ ये नींबू है।
ये देखिए नींबू भी आने लगे हैं। तो भैया ये बताइए कि ये नींबू की खेती के बारे में थोड़ा बताओ।
अब हमने सोचा कि अनार की तो कर ही रहे हैं, बीच में हमने नींबू डाल दिया।
हम्म।
बीच में नींबू डालना तो ये है कि नींबू की खेती अच्छी होती है और नींबू बार बार मतलब ये है कि चलता भी जल्दी है। और नींबू की वैरायटी है, ये है कागदी वाला नींबू है, बारह मासी चलता है और इसकी डिमांड भी अच्छी है।
तो नींबू तो हर टाइम
इसी के लिए हमने सोचा कि अनार तो चलता ही रहेगा, बीच बीच में हमने नींबू की एक तरफ़ को बीच में दूसरे खेत में नींबू भी डाल दिया है।
अच्छा ये साइड में पूरा ये जो आधे खेत में आपने पूरा नींबू लगा रखा है, आधे खेत में अनार।
हाँ। और आधे खेत में अनार।
और ये बीच में मैं क्या देख रहा हूँ भैया, बीच में भी आपने कुछ बो रखा है?
बीच में हमने ये डाल दिया कि घास खतवार की वजह से कि बीच बीच में मक्का डाल रखी है कि
ये अच्छा तो बीच बीच में देखिए भैया ने मक्का बो रखी है यहाँ पर, और और भी कुछ बेलें लग रही हैं, ये बेलें काई की हैं?
इसका बेल है ये खीरों की।
खीरे भी इन, इन्होंने लगा रखे हैं। तो भाई लोगों, अगर आप लोग भी अनार नींबू की खेती करना चाहते हैं अपने खेत में, तो आप देखिए इस तरीके से नींबू की खेती कर सकते हैं और बीच बीच में आप दूसरी खेती भी डाल सकते हैं, क्योंकि नींबू के जो पेड़ होते हैं वो बड़े हो जाते हैं, बीच में जगह कम रहती है, ज़्यादा बची हुई रहती है, उसमें आप मक्का बो सकते हैं। जैसे भैया ने देखिए मक्का बो रखी है और ये मक्का का पेड़ है और इन्होंने यहाँ पर खीरे की बेल भी बो रखी है। मैं दिखा देता हूँ, अभी छोटी छोटी हैं, फूल और फल अभी आ नहीं रहा है, आ जाएगा इस पर। ये पूरा खेत जो है वो नींबू का खेत का है, बीच में मक्का बो रखी है और इसमें खीरे की बेल भी लगा रखी है। ये पूरा खेत इनका है। और चलिए और बातचीत करते हैं कि कहाँ से पौधा लाए, कहाँ से ये विचार आया, बताइए भैया।
ये पौध तो हम वहाँ से ही लाए जहाँ से अनार की लाए थे और ये सहारनपुर से आई हुई है और इसका नाम है कागदी नींबू बारहमासी।
अच्छा अच्छा। अच्छा। Okay okay. तो ये भी ला के आपने छोटे छोटे पौधे आए होंगे तो
हाँ ये छोटे छोटे पौधे लगाए थे और ये मतलब एक महीने तक हमने वहाँ घर पे रहने दिए थे और एक महीने के बाद लगाए थे।
अच्छा। तो ये कितना बड़ा पौधा आया था ये?
ये महीने ये छोटा सा पौधा आया था, लगभग छः इंची का पौधा था।
छः इंची का।
हाँ और
तो इसका प्रोसीजर क्या है लगाने का?
अब ये है कि हमने देखा कि अब ये इनके एक साल सात में छः महीने की मतलब हमारा पौधा हो गया है।
अच्छा।
अब ये आने वाले टाइम में हमें फल देगा तो जब पता चलता है इसका कैसा फल आता है, कितना आना है।
हम्म। अच्छा अच्छा। तो इस पर अभी ये आपने दिखाया कि एक ही पेड़ पर नींबू आ रहे थे, बाकी पेड़ों पर अभी नींबू तो मुझे दिखाई नहीं दे रहे।
नींबू तो फल सभी पे आया था लगभग, हमने ये फल पौधा छोटा है इसलिए सारे फूल हिला दिए,
हाँ हाँ। अच्छा, क्यों हिला दिए?
क्योंकि इसके पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, इसलिए हमने फल हिलाना ज़रूरी था।
अच्छा, तो इन्होंने जैसे भैया ने एक बड़ी अच्छी बात बताई कि है ना, जो नींबू की खेती में पहला जो फल फूल आता है तो उसको हिला दिया जाता है, जिससे कि जो पेड़ की पौधे की जो ग्रोथ है वो बराबर बनी रहे और अगली बार जब फूल आएगा तो जो जो फल आए वो अच्छा आए और ज़्यादा बढ़िया आएगा।
पौधे की ग्रोथ ना रुके।
तो ये सारे आपने लगा रखे, इसमें कुछ खाद पानी बीज का कुछ बताइए।
खाद तो वही है, देसी खाद चल रहा है अभी तो हमने इसमें लगाई नहीं, मतलब घोड़ी का खाद, गोबर वाला।
देसी मतलब कैसा? घोड़ी का खाद जो गोबर गोबर की खाद इन्होंने डाल रखी है।
हाँ।
तो क्या आप इसमें भी दवाई या वैसी चीज़ें नहीं लगाएंगे, ऑर्गेनिक ही रखेंगे, इनऑर्गेनिक बिल्कुल भी नहीं करेंगे?
कुछ नहीं, अभी अभी कुछ नहीं लगाया है। हाँ अभी तो हमने इसमें किसी प्रकार का कोई दवाई नहीं लगाई है, बस कीड़ों की दवाई लगा रखी है, जो कीड़े दवाई मतलब पत्ते उत्ते न काट।
अच्छा अच्छा, इसमें कीड़े भी लग जाते हैं।
हाँ वो पत्ती काटने वाली गिंडार।
तो ये पूरा कितने कितने बीघे का जो खेत है आपका, जो जिसमें आपने नींबू की खेत अच्छा पूरा टोटल एक एकड़ का इन्होंने खेत खेत है, जिसमें आधे खेत में इन्होंने नींबू नींबू की खेती कर रखी है और आधे खेत में अनार की खेती कर रखी है।
ये एक एकड़ का दो सहरा पूरा दोनों।
साइड में तो पानी की क्या व्यवस्था है, ये पानी आप कैसे देते हैं?
पानी की पानी की व्यवस्था यह है कि पानी गर्मियों में तो लगभग दस दिन के बाद लगता है, दस में पंद्रह दिन में लगना ही लगना है।
अच्छा अच्छा।
हल्का हल्की सिंचाई होनी है, बहुत छोटा छोटा।
तो
और मैंने इन पे डोले लगा रखी हैं जो पानी इनके मतलब जड़ों में ज़्यादा नहीं जाए,
अच्छा, तो ये भी एक ध्यान देने वाली बात है कि जैसे कि इनको पानी जब दिया जाता है तो इनके जड़ों में पानी ज़्यादा ना भरे, तो इन्होंने मिट्टी लगा रखी है भैया ने पौधों की जड़ों में, जिससे कि साइडों में ही पानी रहे।
गलन नहीं हुआ।
तो पानी से क्या ज़्यादा पानी देने से इन पौधों को नुकसान हो सकता है?
हाँ नुकसान होता है, गलन लग जाती है जड़ों में।
अच्छा अच्छा, गलन लग जाती है।
हम्म।
तो आपने तो शायद पानी की व्यवस्था के लिए ये ट्वेल लगवा रखा है, क्या है?
हाँ ये समरसेबल करवाया है सूर्य पैनल वाला।
ओ सो इन्होंने क्या है, सौर ऊर्जा वाला पैनल लगवा रखा है अपने खेत में और उसी से ये सिंचाई करते हैं। तो ये इधर देखिए और दूसरे ये कुछ नींबू के जो पेड़ हैं इधर दिखा दे। अच्छा ये जो खेत है ये जो क्यारी है ये बिल्कुल साफ़ लग रही है इसकी घास निकल गई है और यहाँ पर अभी इतनी घास हो रही है।
हम्म। हाँ ये ये चल रहा है कटाई कटाई का काम चल रहा है। ये हमने कल दो दिन से निकाल रहे थे इधर भी अभी बाकी है इधर निकाले नहीं है अभी।
अच्छा तो ये अच्छा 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 तो ये इसकी नलाई एक टाइप से चल रही है अभी और नलाई बहुत ज़रूरी है।
हाँ नलाई चल रही है। नलाई अब मानो जब नलाई नहीं होएगी तो ये घास हो जाएगी घास का सारा सारा वातावरण खराब हो जाएगा।
अच्छा तो ये तो यहाँ पर जो जंगली जानवर वगैरह होते हैं उनसे तो आपको कोई नुकसान नहीं होता उनकी उनसे कैसे बचाते हैं कुछ उसके बारे में?
उनके लिए ये है कि अभी अभी ने अभी तो कुछ करा ही नहीं खास चारों तरफ़ बाजरा लगा रखा है।
अच्छा अच्छा।
फ़िलहाल हमारा विचार है कि तार तारबंदी करेंगे और उसमें तारबंदी करके और लगा के पाइप पाइप के थमले उमले लगा के उसको तारबंदी कर देंगे जब हम फल लेंगे। अभी तो हमारा बाजरे का चल चारों तरफ़ बाजरा चल रहा है कि इससे रुका है।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा तो अभी इन्होंने जैसे कहा कि अभी इतना ज़्यादा कोई नुकसान नहीं कर रहे हैं और ये एक और पौधा है और इसके बारे में ये देखिए कुछ बताएँगे।
अब दिखा
तो ये बताइए क्या इस पे फल आ रहा है अभी नहीं?
फल तो आ रहा है इस पर मगर ये है फल। फल देखो ये आ रहा है इस पर रुकते रुकते मतलब अभी हमने सारा फल हिला दिया गया है।
अच्छा अच्छा।
किसी पेड़ पर रोक दिया गया जो मतलब हमने ज़्यादा अभी फल छोटे छोटे हैं इसके लिए हम आगे के लिए सोच रहे हैं।
अच्छा अच्छा तो सारे पेड़ों के इन्होंने फूल हिला दिए गए हैं और छोटा जो फल बन गया था वो भी हिला दिया है। इनका कहने का मतलब है कि पौधे की जो ग्रोथ है वो कम होती है, इसलिए पहली बार में फल जो भी आता है और फूल आता है उसको हिला दिया जाता है।
गिरोध रुक जाए।
जैसे यहाँ पर
देखो ये हमने रोका है थोड़ा थोड़ा जो आ रहा है इस पर गुच्छों के हिसाब से ये ये देखिए ये हमने ये ये कुछ हमने छोड़ रहे हैं चेक करने के लिए कि कितने हमने ये जो भी फल बनता है गुच्छे के हिसाब से आता है और गुच्छे में ही रहता है।
हाँ। ये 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 यहाँ पर। अच्छा अच्छा। तो धन्यवाद भैया, आपने इतनी जानकारी दी।
ठीक है नमस्कार जी।
और <clears throat> मेरे साथियों, मेरे भाइयों, जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं, मेरे सब्सक्राइबर हैं और मैं <clears throat> मेरे साथ जुड़े हुए हैं मेरे चैनल के माध्यम से द काइंड्स ऑफ़ फार्मिंग. मैंने अपने चैनल का नाम चेंज कर दिया है। पहले मेरे चैनल का नाम न्यूज़ काइंड पंद्रह सौ नब्बे था, तो मैंने अब अपने चैनल का नाम चेंज कर दिया है, द काइंड्स फार्मिंग रख दिया है, क्योंकि मैं खेतीबाड़ी से रिलेटेड ही वीडियो बनाता हूँ और आप लोगों को जानकारी देता हूँ। मैं इतना ज़्यादा जानकार भी नहीं हूँ, लेकिन मैं कोशिश ये रहती है मेरी कि बेहतर से बेहतर और अच्छी जानकारी खेतीबाड़ी से रिलेटेड आप लोगों तक पहुंचाऊं और आप लोग ऐसे ही मेरे साथ जुड़े रहें, मुझे प्यार देते रहें। मेरे जितने भी व्यूवर्स और सब्सक्राइबर हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल का नाम द काइंड्स ऑफ फार्मिंग अब जो चेंज हो चुका है, और ऐसे ही बने रहें मेरे साथ। मैं रिंकू सिंह अब आप लोगों से विदा लेता हूँ। धन्यवाद।